प्रिय भाइयों और बहनों, आज सुबह आपके बीच BIBLE Ministries की ओर से मैं C S Ratnasamy एक शिक्षा के विषय में आपको समझाना चाहता हूँ, जिसका टॉपिक है, क्या आप मिश्रित हो रहे हैं? जब हम परमेश्वर के वचन प्रेरितों के काम तेरह उनचालीस, थर्टीन थर्टी नाइन में पढ़ते हैं, जिन बातों से तुम मूसा की व्यवस्था के द्वारा निर्दोष नहीं ठहर सकते थे, उन्हीं सबसे हर एक विश्वास करने वाला उसके द्वारा, अर्थात यीशु मसीह के द्वारा निर्दोष ठहरता है। परमेश्वर का अनुग्रह को समझने के लिए यह आवश्यक है कि आप व्यवस्था की पुरानी वाचा और अनुग्रह की नई वाचा के बीच के अंतरों को समझें। व्यवस्था और अनुग्रह की अपनी समझ को तेज करने में मदद करने के लिए मैं आपके साथ अपने पसंदीदा आयतों में से एक को साझा करना चाहता हूँ। मैंने ज़्यादातर समय इस आयत का प्रचार किया। यह है यूहन्ना एक सत्रह। क्योंकि मूसा के द्वारा व्यवस्था दिया गया था, लेकिन अनुग्रह और सच्चाई यीशु मसीह के माध्यम से आई। व्यवस्था एक दास के माध्यम से दिया गया था, अनुग्रह और सच्चाई बेटे के माध्यम से आई। आदमी क्या होना चाहिए इस बारे में व्यवस्था बात करती है। अनुग्रह से पता चलता है कि परमेश्वर कौन है। मूसा के पहले चमत्कार में उसने पानी को खून में बदल दिया, जिससे मौत हो गई। अनुग्रह के पहले चमत्कार ने यीशु ने पानी को दाखरस में बदल दिया, जिसके परिणाम स्वरूप जीवन और उत्सव मनाया गया। बाइबल में जैसा लिखा है, शब्द अर्थात व्यवस्था मारता है, लेकिन आत्मा जीवन देती है। इसके लिए देखिए दूसरा कुरिन्थियों तीन का छह। व्यवस्था के तहत परमेश्वर पापी दिवालिया आदमी से धार्मिकता की मांग करता है, लेकिन अनुग्रह के तहत परमेश्वर एक उपहार के रूप में धार्मिकता प्रदान करते हैं। अब आप किस वाचा के तहत रहना चाहेंगे? उत्तर स्पष्ट है। सच्चाई कलवरी के में क्रूस के माध्यम से है, जो सभी यीशु पर विश्वास करते हैं और उसे अपने परमेश्वर और उद्धारकर्ता के रूप में स्वीकार करते हैं। अनुग्रह की नई वाचा के तहत है। फिर भी आज कई विश्वासी अभी भी भ्रम में जी रहे हैं और व्यवस्था और अनुग्रह प्राप्त करते एक साथ प्राप्त करना चाहते हैं, जो व्यवस्था के कुछ पहलुओं और उनकी मसीह मान्यताओं और अनुग्रह के कुछ पहलुओं को पकड़कर मिलाया जाता है।
यीशु ने कहा कि आप पुरानी मशकों में नई दाखरस नहीं डाल सकते। नई दाखरस मशकों की खराब कर देंगी और फाड़ देंगी और आप दोनों को खो देंगे, जैसा कि मत्ती नौ सत्रह में हम पढ़ते हैं। उसी तरह आप अनुग्रह की नई दाखरस को व्यवस्था की पुरानी दाखरस में नहीं डाल सकते, एक दूसरे को रद्द कर देगी। इसके बारे में देखिए रोमियो ग्यारह का छः। व्यवस्था के तहत परमेश्वर ने कहा, मैं किसी भी तरह से दोषी को माफ नहीं करूँगा, लेकिन मैं तीसरी और चौथी पीढ़ी के लिए उनके पापों को का दोष लगाऊँगा। इसे देखते हैं हम निर्गमन चौंतीस सात में। लेकिन अनुग्रह के तहत परमेश्वर कहते हैं, मैं उनके अधर्म के प्रति दयालु रहूँगा और उनके पापों और अधर्म के कामों को मैं और याद नहीं रखूँगा। ये बड़ा स्पष्ट है इब्रानियों आठ बारह में। एक बदलाव आया है। क्या आप परम उच्च परिभाषा के साथ देख सकते हैं कि एक क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ है और ये सब यीशु के कारण है। आज अनुग्रह की नई वाचा के तहत पूर्ण रूप से जीवित रहना रहना चुने, जहां क्रूस पर मसीह के परिपूर्ण काम के माध्यम से आपके पास उपहार के रूप में परमेश्वर की धार्मिकता मिलती है और उसकी जीवन की आत्मा उसको हार, आपको हार के क्षेत्रों पर विजय प्राप्त करने के लिए अग्रणी करती है। मैं आशा करता हूं आज की इस शिक्षा से आप निस्संदेह आशीषित हुए होंगे। इस सत्य को आप जान के आप सही रूप से यीशु मसीह का अनुग्रह को लें, और यह अनुग्रह सुसमाचार से मिलता है जब हम यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता और प्रभु अंगीकार करते हैं और ग्रहण करते हैं और निश्चय उद्धार पाते हैं, नया जन्म पाते हैं। मेरा, मेरी आपसे करबद्ध निवेदन है कि आप इस छोटी सी प्रार्थना को कर सकते हैं अगर आज तक आपने इस अनुग्रह को प्राप्त नहीं किया है, क्योंकि अनुग्रह व्यवस्था के कामों से नहीं मिल सकता। ये बड़ा स्पष्ट है। तो आइए मेरे साथ ये दुआ करें। यीशु मसीह, मैं तुझे आज अपना प्रभु और उद्धारकर्ता अंगीकार करता हूँ और मन में विश्वास करता हूँ कि तू मेरे पाप के लिए मारा गया, गाड़ा गया और तीसरे दिन जी उठा। यीशु के नाम से माँगता हूँ, आमीन।